हेलो एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से सुबह सुबह स्वागत है हमारे YouTube channel Shankarnath education point पर। दोस्तों, एक और लेटेस्ट न्यूज़ इन्फॉर्मेशन आई है पंचायती चुनाव से रिलेटेड। जी हाँ दोस्तों, HARYANA ME PANCHYAT ELECTION हुए काफ़ी टाइम बीत गया है, चुनाव नहीं हुए हैं, तो उसी के संबंध में जो लगातार हर रोज़ बैठकों का दौर जारी है और नई नई वार्ताओं, नए नए जो है ना दोस्तों जितने भी संशोधन वगैरह हो रहे हैं उनके जो ऊपर चर्चा हो रही है। तो कल फिर जो है ना पंचायत समिति और जो कैबिनेट मंत्रियों की बैठक थी और आज फिर है दोस्तों। तो कल से जो निष्कर्ष आया है उसमें बताया गया कि पंचायत इलेक्शन के बारे में। उससे पहले दोस्तों यदि आप चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबाइएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। चलिए दोस्तों देखिए, HARYANA में किसी पंचायत या पंचायत समिति जिला परिषद में अनुसूचित जाति और पिछड़ा वर्ग को मिलाकर पचास फीसदी से ज़्यादा आरक्षण नहीं मिलेगा। तो पचास फीसदी से ज़्यादा आरक्षण नहीं होगा सभी कास्ट वगैरह को मिलाकर, चाहे पंचायत हो पंचायत समिति हो, इसमें किसी भी उसमें हो, जिला परिषद में हो, इसमें दोस्तों अनुसूचित जाति यानी कि एस सी एस टी होगा, पिछड़ा वर्ग यानी ओबीसी को मिलाकर टोटल मिलाकर पचास फीसदी से ज़्यादा आरक्षण नहीं होगा। HARYANA में पंचों पंचायत समिति सदस्यों जिला परिषद सदस्यों में पिछड़ा वर्ग एक आबादी का पचास फीसदी, जितनी आबादी जहाँ होगी दोस्तों उसका पचास फीसदी आरक्षण जो है ना HARYANA में मिलेगा। तो चलिए देखते हैं, पंचायती राज चुनाव सितंबर या अक्टूबर में होंगे, राज्य चुनाव आयोग की तैयारियां पूरी। HARYANA में पंचायती राज संस्थाओं का चुनाव सितंबर या अक्टूबर में होंगे। वैसे राज्य चुनाव आयोग ने तैयारियां पूरी कर ली हैं। अगर गुरुग्राम और सिरसा जिला परिषद के चुनाव पूरे HARYANA के साथ कराने होंगे तो पंचायती राज संस्थाओं के चुनाव अक्टूबर में होंगे। अगर गुरुग्राम और सिरसा जिला परिषद का चुनाव बाद में कराने होंगे तो चुनाव तीस सितंबर तक हो जाएंगे। दरअसल गुरुग्राम जिला परिषद की वार्डबंदी आगामी नौ सितंबर तक हो जाएगी। अगर गुरुग्राम को भी पूरे HARYANA के साथ जोड़ा जाएगा तो चुनाव कराने के लिए घोषणा के बाद कम से कम पच्चीस दिनों की आवश्यकता होती है। इस तरह से चुनाव पंद्रह अक्टूबर तक होंगे। दैनिक सवेरा के साथ बातचीत करते हुए बुधवार को कैबिनेट मंत्री ने कहा कि पंचायती राज चुनाव में चुनाव अक्टूबर में होंगे, यानी कि अक्टूबर के पहले सप्ताह में पंद्रह तारीख से पहले पहले आपके होने की संभावना है। मगर शिक्षा मंत्री कंवरपाल ने कहा कि पंचायत चुनाव तीस सितंबर तक होंगे। वास्तविकता यह है कि विकास एवं पंचायत विभाग की तरफ से पंच, सरपंच, पंचायत समिति, जिला परिषद सदस्य, पंचायत समिति अध्यक्ष, जिला परिषद के पद आरक्षित करने जैसे ही वे पद आरक्षित कर दिए जाएंगे प्रदेश सरकार की तरफ से सूचित कर दिया जाएगा। जो अभी दोस्तों मेन मसला जो है वो आरक्षण का चल रहा है, अभी जो पद जो आरक्षित करने हैं वे तीस सितंबर तक अगर चुनाव कराने हैं तो गुरुग्राम और सिरसा जिला परिषद के जो गुरुग्राम और सिरसा नई जिला परिषद जोड़ी गई हैं उनको चुनाव फिलहाल छोड़ने होंगे। यानी कि उनमें दोस्तों जो है ना वार्डबंदी का काम नहीं हुआ है और भी बहुत सारे काम होते हैं चुनाव इलेक्शन कमीशन को, तो वो काम अभी पूरे नहीं हुए हैं, तो वहाँ पर क्या है कि उनका इलेक्शन लेट होगा अगर उनके बाद में कराएंगे तो दोस्तों।
और अगर पहले कराते हैं तो जो है इलेक्शन की तिथि आगे घोषित कर दी जाएँगे। चुनाव फ़िलहाल होंगे, लेकिन चुनाव आयोग ने तिथियाँ घोषित जल्दी ही कर देगा। अगर प्रदेश सरकार सरकार गुरुग्राम, सिरसा जिला परिषद जिला परिषद के चुनाव एक साथ कराने की सूचना देगी तो उसके लिए बदली हुई तारीख भी बतानी होगी। इसके बाद राज्य चुनाव आयोग तिथियाँ घोषित करेगा। उसके बाद पंचायत समिति में भी बी सी ए के आबादी के हिसाब से आरक्षण। सरकारी प्रवक्ता ने बताया कि पंचायत समिति के सदस्यों में बी सी ए को आरक्षण, उस पंचायत समिति क्षेत्र में बी सी ए को आबादी का पचास फ़ीसदी के अनुसार आरक्षण मिलेगा। इसके लिए भी अगर ज़ीरो पॉइंट पाँच को पूर्वांक माना जाए, अगर किसी पंचायत समिति में बी सी ए की आबादी तीस फ़ीसदी है तो कुल सीटों में से पंद्रह फ़ीसदी सीटें बी सी ए के लिए आरक्षित होंगी। अलग अलग दोस्तों, सरपंच के आठ फ़ीसदी पद बी सी ए के लिए आरक्षित। प्रभारी प्रवक्ता ने बताया कि विकासखंड में जितनी भी पंचायतें होंगी उनमें सरपंच के पदों पर पिछड़ा वर्ग बी सी ए के लिए आठ फ़ीसदी आरक्षण होगा। इसके लिए भी ज़ीरो पॉइंट पाँच या ज़्यादा को पूर्णांक माना जाएगा। मंत्रिमंडल की बैठक आज फिर है, नए अध्यादेश को मिलेगी मंजूरी, यानी कि जो आरक्षण वगैरह जोड़ा गया है उसमें दोस्तों नए अध्यादेश को जोड़ा जाएगा। मुख्यमंत्री मनोहर लाल समेत इकतीस अगस्त को चंडीगढ़ में मंत्रिमंडल की बैठक का आपको पिक्चर देख सकते हैं, फोटो देख सकते हैं। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट के निर्देशों की पालना करने की सिफारिश। सरकारी प्रवक्ता ने कहा कि पिछड़ा वर्ग आयोग ने सुप्रीम कोर्ट के निर्देशानुसार किसी भी पंचायत राज संस्थान में अनुसूचित जाति, मतलब सुप्रीम कोर्ट ने दोस्तों ये बता दिया गया कि कुल आप पचास प्रतिशत से ज़्यादा आरक्षण नहीं दे सकते। यही जो है ना मेन बात सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कही गई थी। जिला परिषद सदस्यों को बीसी के लिए आबादी के हिसाब से, तो जिला परिषद में भी जो बीसी ओबीसी जो पिछड़ा वर्ग है दोस्तों उसके हिसाब की आबादी से के हिसाब से आरक्षण मिलेगा। जितनी आबादी है दोस्तों उसका पचास फ़ीसदी जो है ना आपका टोटल आरक्षण रहेगा वो सभी कास्ट का। लेकिन बीसीए को आबादी के हिसाब से चाहे पचास फ़ीसदी है तो उसका ज़ीरो पॉइंट पाँच पूर्णांक माना जाएगा। अगर किसी जिला परिषद बीसीए में आबादी बीस फ़ीसदी है तो उसको दस फ़ीसदी आरक्षण के लिए, यानी कि आधा आरक्षण दोस्तों उसमें होगा। पंचायत स्तर पर नू मिलेगा, यू मिलेगा बीसीए को आरक्षण। सरकारी प्रवक्ता ने बताया कि बीसीए की निजी आबादी उसका पचास फ़ीसदी पंचों के बराबर आरक्षण मिलेगा, मगर अनुसूचित जाति आरक्षण के बाद बची हुई सीटों पर वह आरक्षण का लाभ लेगा। ये भी दोस्तों आरक्षण से संबंधित अभी है, जो मेन बात अभी सभी में बता दिया गया है। HARYANA ME PANCHYAT समिति सदस्यों, जिला परिषद सदस्यों, पिछड़ा वर्ग बीसी को यह संबंधित जो भी न्यूज़ है दोस्तों वो देखिए सारी आरक्षण वगैरह से संबंधित बता दी गई है। तो जल्द ही हरियाणा में जो है ना पंचायती राज यानी जिला परिषद और सरपंच पंच समितियों के आरक्षण से संबंधित मसला सुलझ गया है, तो जल्द ही इलेक्शन होने की अभी संभावना है। ये न्यूज़ जो आई थी आज के न्यूज़पेपर में आई थी। तो दोस्तों चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हमारे इस चैनल पर सबसे पहले किसी भी भर्ती कोई भी इन्फॉर्मेशन हो हरियाणा या हरियाणा से जुड़ी हुई उनकी खबर सबसे पहले मिलती है। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।